फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो आज की वीडियो में मैं क्या लेके आया आप लोगों के लिए pharmaceutics के एमसीक्यूज है। तो pharmaceutics के जो है 100 क्वेश्चन इस वीडियो में आप लोगों के लेके आई हूँ, जो किसी न किसी प्रीवियस एग्जाम में आपके फार्मासिस्ट के एग्जाम में आए हुए हैं। तो आपके जितने भी अपकमिंग फार्मा कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स रहने वाले हैं, फार्मासिस्ट के एग्जाम रहने वाले हैं, स्टेट फार्मासिस्ट है, सेंटर के फार्मासिस्ट के एग्जाम है, ठीक है, या फिर आपका फार्मा का कोई भी एग्जाम है, तो ये एमसीक्यूज काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो किसी भी फार्मा एग्जाम्स के प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियो जो होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। ओके, तो बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज का video.
Which of the following filler is used to make the bulk of the tablet? Okay, tablet का बल्क बढ़ाने के लिए, टैबलेट के बल्क को बनाने के लिए जो फिलर है कौन से यूज़ करते हैं? देखिए डाइलुएंट्स, बाइंडर, एडहेसिव्स या डिसइंटीग्रेंट्स। ठीक है, तो टेबलेट के बल्क को बढ़ाने के लिए जो है ये डाइलुएंट ऐड करते हैं। ऑप्शन जो है आपका ए राइट हो जाएगा। ओके, डाइलुएंट्स को फिलर्स भी बोलते हैं। Okay, answer is option A. Next question है dash is the Latin term for a mouth wash. ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। माउथ वॉश के लिए लैटिन टर्म कौन सा है? कॉलीरियम, कॉलिनेरियम, ऑरेस्टिली या कॉलिटोरियम। तो माउथ वॉश के लिए जो आपका लैटिन टर्म है that is option D, collutorium. Okay, ये डिफरेंट डिफरेंट एक बार लैटिन टर्म्स थोड़ी सी देख लेते हैं जो आपको ऑप्शंस में दी गई हैं। ओके, देखिए ऑरेस्टिली जो होता है ये ईयर ड्रॉप होता है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑरेस्टिली वाला भी बहुत से एग्जाम में पूछा है। कैप्सूल जो होता है इसका होता है कैप्सूल। कैटाप्लाज्मा जो होता है पोल्टाइस होता है। चार्टा मतलब पाउडर। कॉलिटोरियम जो आपसे क्वेश्चन में पूछा तो कॉलिटोरियम मतलब कि माउथ वॉश। कॉलीरियम जो है ये आई वॉश होता है। क्रीमोर मतलब क्रीम, इमल्शियो मतलब कि इमल्शन। ओके, होस्टस मतलब होता है ड्रोट, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है होस्टस वाला। इंजेक्टिस मतलब इंजेक्शन, इंसफ्लेशियो एंड इंसफ्लेशन, लिंक्टस का लिंक्टस हो जाएगा। लिनिमेंटम मतलब लिनिमेंट, लिकर मतलब सोल्यूशन, लोशियो मतलब लोशन, मिक्सचरा मतलब मिक्सचर। ओके, फिर आपका है नारिस्टिली nasal drop, nebula spray solution, ये भी इंपॉर्टेंट है नेबुला वाला। पेस्टा मतलब पेस्ट, पिलुला पिल, solution solution, suppositorium suppository, tabla मतलब टैबलेट, अनग्वेंटम ऑइंटमेंट, ये वाले भी इंपॉर्टेंट है, अनग्वेंटम वाला भी कई एग्जाम में पूछा हुआ है। ओके, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, non uniformity of tablet coating is called. देखिए लैमिनेशन है, लैमिनेशन का मतलब क्या होता है? लेयर्स में जो टैबलेट जो होती है सेपरेट हो जाते हैं लेयर्स में। ओके, एल से लैमिनेशन, एल से लेयर्स हम लोग याद रखते हैं। मॉटलिंग दिया है, कैपिंग दिया है, स्टिकिंग दिया है। ओके, तो देखिए लैमिनेशन नहीं होगा आपका आंसर जो है ऑप्शन बी मॉटलिंग हो जाएगा। ओके, एक बार डिफेक्ट देख लीजिए टैबलेट्स के, मैंने इसमें लिखे हुए हैं। देखिए एक होता है कैपिंग, कैपिंग का मतलब क्या होता है? कैपिंग का मतलब होता है पार्शियल और कंप्लीट सेपरेशन ऑफ टॉप और bottom of the tablet from the main body of the tablet. Okay, tablet की मेन बॉडी से टैबलेट का जो पार्शियल या कंप्लीट सेपरेशन हो जाता है, उसका टॉप या बॉटम जो होता है टेबलेट का वो सेपरेट हो जाएगा, इसको बोलते हैं कैपिंग। फिर आपका लैमिनेशन होता है, लैमिनेशन वाला टेबलेट डिफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है। ओके, एल से लैमिनेशन, एल से लेयर्स, मतलब कि separation of tablet into two or more distinct layer is known as lamination. फिर आपका एक चिपिंग होता है। ओके, चिपिंग का मतलब क्या है, चिपक जाना। चिपिंग is defined as, नहीं, चिपिंग का मतलब है ब्रेकिंग ऑफ टेबलेट के जो एज है ना वो ब्रेक हो जाएँगे। स्टिकिंग जो है, स्टिकिंग में क्या होगा, रेफर्स टू टेबलेट मटेरियल जो है डाई वॉल से अडहेयर हो जाएगा। और पिकिंग में क्या होता है, इसमें क्या होता है, small amount of material from a tablet is sticking to and being removed off from the tablet surface by a punch face. तो ये आपका होता है पिकिंग। ओके, फिर आपका मॉटलिंग होता है। मॉटलिंग क्या होता है, इसमें term use to describe unequal distribution of colour on the surface of tablet जो होता है ये मॉटलिंग हो जाएगा। ओके, जैसे in dry heat sterilization method bacteria are killed due to. देखिए स्टरलाइजेशन जो है इसके डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स है। ड्राई हीट स्टरलाइजेशन होता है, मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन होता है, रेडिएशन स्टरलाइजेशन होता है, फिल्टरेशन होता है। ओके, तो इनके पूछ लेते हैं, इनमें बैक्टीरिया किल्ड होते हैं तो कैसे, कौन सा मैकेनिज्म होता है। ओके, तो अभी आपसे ड्राई हीट स्टरलाइजेशन का पूछा है। ड्राई हीट स्टरलाइजेशन जिसमें हॉट एयर ओवन यूज होता है, है ना। तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में जो बैक्टीरिया किल्ड होते हैं वो क्यों होते हैं, देखिए reduction of essential cell constituents, फिर halogenation of essential cell constituents, oxidation of essential cell constituents, precipitation of essential cell constituents. ठीक है, तो सेल कॉन्स्टिट्यूएंट है जो इसेंशियल सेल कॉन्स्टिट्यूएंट है उनका रिडक्शन है, हाइड्रोली-, हेलोजिनेशन, ऑक्सीडेशन या प्रेसिपिटेशन, कौन सा मैकेनिज्म है, तो इसमें क्या होता है, ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में होता है ऑक्सीडेशन होता है। आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, आंसर क्या हो जाएगा आपका, oxidation of essential cell constituents. Okay, next injections are generally sterilized by dash method. तो इंजेक्शंस के स्टरलाइजेशन के लिए कौन सा मेथड, जो स्टरलाइजेशन के मेथड है उनमें से कौन सा मेथड है जो इंजेक्शंस के स्टरलाइजेशन के लिए यूज़ करेंगे। देखिए coagulation, moist sterilization, dry heat sterilization या हीटिंग। ओके, तो इंजेक्शंस जो होते हैं इनके लिए मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन यूज़ करेंगे, जिसमें मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में हमारे ऑटोक्लेव्स यूज़ होते हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, dash is the smallest capsule size. ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आता है, स्मॉलेस्ट का ही ज़्यादातर पूछते हैं, स्मॉलेस्ट कौन सा, लार्जेस्ट कौन सा है।
तो ये पता होना चाहिए। तो स्मॉलेस्ट में स्मॉलेस्ट के एस को हम फाइव से रिलेट करके याद भी रखते हैं। फाइव वाला स्मॉलेस्ट होता है और जो लार्जेस्ट होता है वो ट्रिपल ज़ीरो वाला होता है। तो आपसे स्मॉलेस्ट पूछा है तो आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगर आपसे कहें इन चार ऑप्शंस में से आप लार्जेस्ट बताइए तो इन ऑप्शंस में से आप लार्जेस्ट कौन सा बताएंगे, ज़ीरो वाला बताएंगे। ओके, और वैसे ट्रिपल ज़ीरो होता है। नेक्स्ट है a medical prescription is represented by the symbol. Okay, R X है आपका जो मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन होता है, इसके लिए आपका सिंबल are x होता है, जो किसमें आता है, सुपरस्क्रिप्शन में। सुपरस्क्रिप्शन में आपका आर एक्स आता है। टेक दो या you take इसका मतलब होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आर एक्स के ऊपर क्वेश्चन आता है। प्रिस्क्रिप्शन के सबसे जो सबसे पहले आपका सुपरस्क्रिप्शन ही आता है प्रिस्क्रिप्शन में, फिर आपका इंस्क्रिप्शन आता है, है ना, तो इंस्क्रिप्शन में आपके इंग्रेडिएंट्स आते हैं, फिर सब्सक्रिप्शन होता है, ओके, फिर सिग्नेचुरा आता है। सब्सक्रिप्शन में होता है आपका डायरेक्शन टू फार्मासिस्ट और सिग्नेचुरा में क्या होता है, direction to patient. Okay, next आपका क्वेश्चन देखिए, English meaning for omni mane. Omni mane जो आपको लैटिन टर्म दी हुई है, इसका मतलब बताना है। देखिए लैटिन टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। लैटिन टर्म का वीडियो भी बना के आपको प्रोवाइड कराया हुआ है। ओके, देखिए इंग्लिश मीनिंग पूछा है ओमनी मैने, तो ओमनी मैने होता है देखिए at night, early in the morning, every morning, in the morning. Omni मतलब एवरी, मैने मतलब कि मॉर्निंग, तो ये हो जाएगा every morning. Okay, option C right हो जाएगा। देखिए नोक्टे मतलब एट नाइट होता है, प्राइमो मैने होता है अर्ली इन the morning, मैने होता है इन the morning. और जो आपको ऑप्शन में दिया था ओमनी मैने, ओमनी मैने क्या हो जाएगा, एवरी मॉर्निंग हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है drugs can not be filled in hard gelatin capsules होते हैं, उनमें कौन से टाइप की ड्रग को फिल नहीं कर सकते, रिडॉक्स टाइप की ड्रग्स या फिर बेसिक एसिडिक या हाइग्रोस्कोपिक। देखिए हाइग्रोस्कोपिक ड्रग्स जो होती है उनको फिल नहीं कर सकते। ओके, अगर इनको फिल करेंगे तो इनसे जो शेल होती है ये ब्रिटल हो जाती है। Okay, answer is option D. Next है इन जनरल डिसइंटीग्रेशन टाइम पूछा आप लोगों से अनकोटेड कंप्रेस्ड टैबलेट्स का, 45 मिनट, 60 मिनट, 15 या 30 मिनट। देखिए अनकोटेड टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम 15 मिनट्स होता है, तो आपको डिसइंटीग्रेशन टाइम का टेबल है वो पता होना चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट टैबलेट्स के क्या डिसइंटीग्रेशन टाइम है। अनकोटेड टैबलेट्स के लिए 15 मिनट होता है। बाकी देखिए ये इधर लिखा हुआ है, एक तरफ तो टाइप ऑफ टैबलेट लिखा हुआ है, एक तरफ डिसइंटीग्रेशन टाइम। सोल्यूबल और डिस्पर्सिबल टैबलेट्स के लिए 3 मिनट्स होता है डिसइंटीग्रेशन टाइम, सबलिंगुअल टैबलेट्स के लिए 3 मिनट्स होता है, एफरवेसेंट टैबलेट्स के लिए 5 मिनट्स होता है, अनकोटेड टैबलेट्स के लिए 15 मिनट्स जो आपको क्वेश्चन में पूछा हुआ था। फिल्म कोटेड टैबलेट्स के लिए 30 मिनट्स होता है, शुगर कोटेड टैबलेट्स के लिए 60 मिनट, एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स के लिए 3 आवर्स होता है। हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम 30 मिनट और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स का 60 मिनट डिसइंटीग्रेशन टाइम होता है। ओके, Next, which of the following is not the reason for therapeutic incompatibility का इनमें से कौन सा रीज़न नहीं है? देखिए ओवरडोज, कॉन्ट्राइंडिकेशंस, डिकम्पोजिशन या सिनर्जिज्म। देखिए थेरेप्यूटिक इनकम्पैटिबिलिटी में देखिए ओवरडोज आता है, कॉन्ट्राइंडिकेशंस आते हैं, सिनर्जिज्म आता है, बट डिकम्पोजिशन जो है ये थेरेप्यूटिक इनकम्पैटिबिलिटी में नहीं आएगा। Answer is option C. Okay, next, according to the Troy system one scruple is equal to, देखिए seven thousand grains, twenty grains, four eighty grains या सिक्सटी ग्रेन्स। ओके, तो ट्रॉय सिस्टम जो होता है उसमें एक स्क्रपल होता है वो होता है किसके इक्वल होता है, ट्वेंटी ग्रेन्स के। ऑप्शन जो है आपका बी राइट हो जाएगा। ओके, देखिए एपोथिकैरी सिस्टम जो होता है उसी को क्या बोलते हैं, ट्रॉय सिस्टम बोलते हैं। और इसमें जो है एक स्क्रपल जो है उसका मतलब होता है ट्वेंटी ग्रेन्स। ओके, और वन ड्रैकम है इसमें सिक्सटी ग्रेन्स होते हैं, वन आउंस में फोर एटी ग्रेन्स होते हैं। क्वेश्चन भी आता है कि एपोथिकैरी सिस्टम में जो वन आउंस होता है वो किसके इक्वल होता है, फोर एटी ग्रेन्स। और आपने याद रखना है एपोथिकैरी सिस्टम को ही ट्रॉय सिस्टम बोलते हैं। और इसमें one pound is equal to five seven six zero grains. Okay, next question देखिए, in domestic measure one teaspoonful is equal to, conversions के ऊपर भी बहुत बार क्वेश्चंस आते हैं। वन टी स्पूनफुल में कितना एम एल होता है, two point five M L, fifteen M L, ten या five M L. One teaspoonful is equal to option D five M L आपका हो जाएगा। देखिए वन टी स्पूनफुल में फोर एम एल या फाइव एम एल जो भी आपके ऑप्शन में होता है। ओके, डेजर्ट स्पूनफुल में एट एम एल होता है, टेबल स्पूनफुल में फिफ्टीन एम एल होता है। One fluid ounce is equal to thirty M L. One wine glass full is equal to sixty M L, one tea cup full is equal to one twenty M L and one tumbler full is equal to two forty M L. Okay, तो ज़्यादातर ज़्यादातर ना आपका मोस्टली आपका टी स्पून फुल का आता है एग्जाम में, और ये डेजर्ट स्पून फुल और टेबल स्पून फुल, ये फ्लूइड आउंस, ये ही ज़्यादा ज़्यादातर पूछते हैं एग्जाम में। जैसे filling capacity of an empty capsule size two, देखिए कैप्सूल के डिफरेंट डिफरेंट साइज होते हैं आपके, ट्रिपल ज़ीरो होता है, डबल ज़ीरो ज़ीरो, फिर one two three four five होते हैं। तो टू नंबर का जो कैप्सूल है आपका, ओके, तो देखिए फिलिंग कैपेसिटी पूछी है, एम्प्टी कैप्सूल साइज टू नंबर के कैप्सूल की आपने फिलिंग कैपेसिटी बतानी है। ओके, देखिए इसका ऑप्शंस देखिए, zero point four zero M L, point seven five M L, point five five M L, one point three seven M L. Okay, तो देखिए आपका जो है कैप्सूल साइज टू जो है इसकी फिलिंग कैपेसिटी कितनी हो जाएगी, जो है आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा zero point four zero M L. Okay, तो देखिए ये टेबल मैंने आपको प्रोवाइड कराई हुई है। कैप्सूल नंबर है एक तरफ, एक तरफ आपकी जो है कैपेसिटी है एम जी में और एक तरफ कैपेसिटी है एम एल में। ओके, तो कैप्सूल नंबर जो ट्रिपल ज़ीरो जो लार्जेस्ट कैप्सूल साइज इसकी जो कैपेसिटी अगर हम एम जी में देखेंगे तो नाइन फिफ्टी एम जी होगी और एम एल में देखेंगे तो one point three seven M L होगा। और डबल ज़ीरो कैप्सूल साइज है इसके लिए जो आपकी कैपेसिटी है एम जी में six fifty M G, M L में point nine five M L. Zero वाले साइज के लिए फोर फिफ्टी एम जी होता है, point seven five M L होता है। और वन नंबर का कैप्सूल है इसके लिए थ्री हंड्रेड एम जी होती है कैपेसिटी और एम एल में कितनी है point five five M L. Two number का कैप्सूल जो आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है एम जी में देखेंगे टू फिफ्टी एम जी और एम एल में देखेंगे point four zero M L. Okay, फिर आपका थ्री नंबर का कैप्सूल साइज के लिए two hundred M G and point three zero M L. Four number के साइज के लिए one fifty M G point two five M L. Five number के साइज के लिए hundred M G and point one five M L हो जाएगा। Okay, next what is the English meaning for the Latin term cibos. Cibos का मतलब होता है देखिए to be taken, powder, food या पोल्टाइस। देखिए साइबोज होता है आपका ऑप्शन सी, साइबोज का मतलब हो जाएगा फूड। ओके, देखिए साइबोज से है आपका होता है post cibos, inter cibos, anti cibos. Post cibos मतलब कि after meal, after meal after food है ना। इंटर साइबोज मतलब कि बिटवीन मील, एंटी साइबोज मतलब before meal, capiendus to be taken, pulvis का मतलब पाउडर, कैटाप्लाज्मा होता है पोल्टाइस के लिए यूज। ओके, जैसे which of the following sterilization method is used in powders की स्टरलाइजेशन के लिए कौन सा मेथड यूज करेंगे? देखिए पाउडर्स के लिए आपने याद रखना है ड्राई हीट स्टरलाइजेशन यूज होगा। देखिए ऑप्शन में फिल्टरेशन दिया है, रेडिएशन दिया है, मॉइस्ट हीट है, dry heat. Answer is option D, dry heat sterilization use होता है पाउडर्स के लिए। जैसे आपका कई बार आता है टेलकम पाउडर के लिए क्या यूज करेंगे, तो आपका वही ड्राई हीट है ना। नेक्स्ट है in medical prescription H S ora somni का मतलब है क्या बताना है। लैटिन टर्म दी हुई है एच एस ओरा सोमनी, तो hora somni stands for. Okay, देखिए at bed time, once a day, twice a day, thrice a day. H S मतलब होता है hora somni, H O R A hora somni है ना, इसका मतलब होता है at bed time, option A. Okay, next है inadequate spreading of film coating solution on tablet before drying cause. तो आपकी जो टेबलेट की जो कोटिंग होती है ना, टेबलेट की कोटिंग के जो डिफेक्ट होते हैं वहाँ से क्वेश्चन है। Sticking, picking, orange peel effect या क्रैकिंग, तो इसको बोलते हैं ऑरेंज पील इफेक्ट बोलते हैं। नेक्स्ट है dash are inert substance that are added along with medicament to prepare granules. ठीक है, कौन से इनर्ट सब्सटेंस जो है वो ऐड करते हैं मेडिकामेंट्स के साथ में ग्रैन्यूल्स को प्रिपेयर करने के लिए। Excipients, coating material, sweetening agent, active ingredients, तो ये इनको क्या बोलते हैं, एक्सीपिएंट्स होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, capsules are available both as dash capsules and capsules. तो कैप्सूल्स होते हैं आपके हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स होते हैं और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स होते हैं, पढ़ते हैं ना। तो देखिए आपके कंप्रेस्ड तो ऐसा कुछ नहीं होता है ना, हार्ड जिलेटिन तो होते हैं, शुगर कोटेड भी नहीं पढ़ते हम लोग, एंटेरिक कोटेड दिया है, effervescent, hygroscopic, hard gelatin and soft gelatin होता है, तो आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स होते हैं और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स होते हैं। ओके, तो इस वीडियो मोस्ट हीट स्टरलाइजेशन, देखिए स्टरलाइजेशन के ऊपर क्वेश्चन है, स्टरलाइजेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Moist heat sterilization by autoclaving, ठीक है, तो मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में ऑटोक्लेव यूज़ करते हैं। ओके, अगर पूछे कि मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में क्या यूज होता है तो ऑटोक्लेव यूज़ होता है। और ठीक है, तो इसमें देखिए ऑप्शन है immersion in boiling water, steam under pressure या steam at atmospheric pressure, steaming. ठीक है, तो moist heat sterilization by autoclaving, तो इसमें क्या होता है, ये ऑप्शन जो है बी राइट हो जाएगा, स्टीम अंडर प्रेशर यूज़ करेंगे। ओके, ओके क्वेश्चन आपका UP N H M pharmacist exam 2022 का एक क्वेश्चन है, answer is option B. Okay, next आप लोगों को क्वेश्चन देखिए, वन ट्रॉय आउंस कंटेन। ओके, तो वन ट्रॉय आउंस मतलब कि ट्रॉय सिस्टम जो है उसमें वन आउंस जो है वो उसमें कितने ग्रेन्स होते हैं। ठीक है, देखिए four seventy, four thirty seven point five, four eighty या four thirty five point seven. Okay, तो ये जो होता है आपका ट्रॉय सिस्टम जो है इसमें जो वन आउंस होता है वो ऑप्शन सी हो जाएगा, फोर एट्टी इसमें ग्रेन्स होते हैं। ओके, देखिए जो एपोथिकैरी सिस्टम होता है उसी को क्या बोलते हैं, ट्रॉय सिस्टम बोलते हैं। तो इसमें हमसे पूछा वन आउंस, वन आउंस का मतलब होता है फोर एट्टी ग्रेन्स। ओके, बाकी वन स्क्रपल भी ध्यान रखना ट्वेंटी ग्रेन्स होते हैं। अगर इसमें आपसे पूछ लेंगे हाफ, हाफ जो स्क्रपल पूछेंगे तो आप क्या कह देंगे, टेन ग्रेन्स, है ना। बाकी वन ड्रैकम में सिक्सटी ग्रेन्स, वन पाउंड में five seven six zero grains. Next है comminution is also known as, तो कॉम्बिनेशन का दूसरा नाम क्या है? तमिलनाडु में एमआरबी फार्मासिस्ट का एग्जाम हुआ था 2000, अभी रिसेंटली ये 2023 का ही क्वेश्चन है। देखिए evaporation, grading of powder, size separation या साइज रिडक्शन, तो कॉम्बिनेशन जो है वो साइज रिडक्शन का ही दूसरा नाम है। Answer is option D. Okay, next question है preparation of water for injection is by process of, तो इनमें से कौन सी प्रोसेस से वाटर फॉर इंजेक्शन को प्रिपेयर करेंगे? Fractional distillation, flash distillation, simple distillation या कंप्रेशन डिस्टिलेशन। ओके, यूज़ करेंगे कौन सा, अपना सिंपल डिस्टिलेशन से वाटर फॉर इंजेक्शन प्रिपेयर होएगा। Answer is option C. देखिए जो सिंपल डिस्टिलेशन है उसकी जो अगर आप एप्लीकेशंस देखेंगे तो कौन कौन सी एप्लीकेशंस हैं, देखिए इसको यूज़ करते हैं किसके लिए, preparations of distil water and water for injection के लिए, जो आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ था। ओके, बाकी और भी देख लीजिए, many volatile oils and aromatic waters भी प्रिपेयर करते हैं इसे, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स को प्यूरिफाई करते हैं, मैनी ऑफिशियल कंपाउंड्स प्रिपेयर करते हैं जैसे spirit of nitrous ether and aromatic spirit of ammonia. Okay, नेक्स्ट आपका concentration of liquid and to separate non volatile solid from volatile liquid, जैसे अल्कोहल और ईथर, इसके लिए भी आपका ये है सिंपल डिस्टिलेशन यूज करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है tablet that is used in oral cavity. तो कौन सी टैबलेट है जो, जो यूज करेंगे किसमें, ओरल कैविटी में। देखिए डेंटल कोन्स दिया है, फिल्म कोटेड टैबलेट्स दी हैं, sugar coated tablets, effervescent tablet. Okay, तो जो, अ, ओरल कैविटी में जो यूज करेंगे वो आपके क्या होता है, डेंटल कोन्स होते हैं। ओके, आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए कौन कौन सी टैबलेट्स होती है जो ओरल कैविटी में यूज करते हैं आपकी, एक तो बक्कल टैबलेट्स होती है, सबलिंगुअल टैबलेट्स होती है, लोजेंजेस होते हैं और डेंटल कोन्स होते हैं, जो आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ था। ओके, क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है R X is use to denote. देखिए प्रिस्क्रिप्शन के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स होते हैं आपके, सुपरस्क्रिप्शन आता है, इंस्क्रिप्शन आता है, फिर आपका आता है, अ, सब्सक्रिप्शन आता है और फिर सिग्नेचर आता है, है ना। तो आपसे पूछा है आर एक्स जो है आपका सुपरस्क्रिप्शन में आर एक्स आता है, इंस्क्रिप्शन में इंग्रेडिएंट्स आते हैं, सब्सक्रिप्शन डायरेक्शन टू फार्मासिस्ट होता है और सिग्नेचुरा डायरेक्शन टू पेशेंट होता है। ओके, अभी आर एक्स का देखिए सिग्नेचुरा दिया ऑप्शन में, सुपरस्क्रिप्शन, इंस्क्रिप्शन या सब्सक्रिप्शन, चारों प्रिस्क्रिप्शन के पार्ट दिए। तो आर एक्स का मतलब होता है टेक दो या you take, ये क्वेश्चन भी पूछते हैं। ओके, टेक दो या you take इसका मतलब होता है और ये सुपरस्क्रिप्शन में आता है। Answer is option B superscription. Okay, next है होस्टस मीन्स। तो लैटिन टर्म्स के ऊपर क्वेश्चन है, होस्टस का मतलब क्या है, पेंट, ड्रॉट, मिक्सचर है, लोशन। लोशन तो होस्टस होता है, होस्टस मीन्स होता है draught. Okay, single dose mixture होता है draught. Answer is option B हो जाएगा ड्रोट। ओके, बाकी लैटिन टर्म्स ऑरेस्टिली, ईयर ड्रॉप, ये सब आप देख लेना। ओके, तो होस्टस जो है हमारा, होस्टस का मतलब हो जाएगा ड्रोट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए 30 degree Celsius is equal to. Okay, देखिए आपको डिग्री सेल्सियस को जो है फार डिग्री फारेनहाइट में कन्वर्ट करने के लिए एक फॉर्मूला है जो आपको आना चाहिए, तो इसमें सिंपल फॉर्मूला ही अप्लाई करना है हमें। देखिए 30 डिग्री सेल्सियस को कन्वर्ट करना है एक फारेनहाइट में आपने बताना है। ओके, तो इसको कन्वर्ट करने के लिए इसका फॉर्मूला है वो हमें आना चाहिए। आंसर मैं आपको एक बार बता देती हूँ, इसका आंसर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा, 86 डिग्री फारेनहाइट हो जाएगा। ओके, तो अभी देखिए फॉर्मूला देख लेते हैं। देखिए इसका जो फॉर्मूला होता है ये होता है 9 degree Celsius is equal to 5 degree Fahrenheit minus 160। Okay, तो आपको डिग्री सेल्सियस कितना दिया हुआ है, 30 दिया हुआ है, तो 9 को 30 से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो ये आपका 270 आ जाएगा, इसमें से 160 इधर जाके प्लस हो जाएगा। ओके, तो ये आप निकालना 86 डिग्री फारेनहाइट आपका आंसर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट है zinc oxide coloured with ferric oxide is. देखिए कैडमियम, कैलामाइन, कैरोमल, कैरामल है कैलोमल, कैलोमल तो, अ, जो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ते हैं कैलोमल मर्क्यूरस क्लोराइड होता है ना। तो देखिए zinc oxide with, uh, traces of ferric oxide, तो ये आपका ना कैलामाइन लोशन की बात हो रही है। ओके, ऑप्शन बी कैलामाइन जो होता है इसमें जिंक ऑक्साइड होता है और इसमें स्मॉल अमाउंट होता है फेरिक ऑक्साइड का, और इसका जो पिंक कलर होता है वो क्यों होता है due to the presence of ferric oxide, ये भी पूछते हैं कई बार। आंसर हमारा ऑप्शन बी हो गया। Okay, next dash contain alkali bicarbonate, citric acid, tartaric acid with active medicaments के साथ में इसमें क्या क्या प्रेजेंट है, अल्कली बाइकार्बोनेट है, सिट्रिक एसिड है, टार्टरिक एसिड है। तो कौन से टाइप की टैबलेट्स की बात हो रही है बतानी है आपने। सबलिंगुअल टैबलेट्स है, लोजेंजिस टैबलेट्स है, एफरवेसेंट टैबलेट है, च्यूएबल टैबलेट्स है। तो ये हमारी बात हो रही है किसकी, एफरवेसेंट टैबलेट्स की बात हो रही है। Answer is option C, effervescent tablet. Okay, देखिए एफरवेसेंट टैबलेट्स जो होती है ये क्या होता है, डिजाइन टू डिजोल्व, इनको वाटर में डिजोल्व करते हैं। जैसे ही वाटर में डिजोल्व करेंगे इनमें C O two release, carbon dioxide release हो जाएगी। कार्बन डाइऑक्साइड जनरेट होते हैं, कैसे जनरेट होती है, by reaction of a compound containing bicarbonate, जैसे कि इसमें सोडियम बाइकार्बोनेट होता है या मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट विद एसिड होता है, इसमें सिट्रिक एसिड, टार्टरिक एसिड, ठीक है। तो इनके रिएक्शन से सी ओ टू रिलीज होती है। Okay, carbon dioxide. Both compounds are present in tablet in powder form में प्रेजेंट होता है। Start reaction as soon as, जैसे इनको वाटर में डिजोल्व करेंगे तो रिएक्शन स्टार्ट हो जाती है। ओके, तो ये आपका एफरवेसेंट टैबलेट्स होती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, saccharin is dash time sweeter than sucrose. तो सैकरिन है सुक्रोज से कितना टाइम स्वीटर है पूछा है, thousand fifty, five hundred, one fifty. तो सैकरिन जो होता है फाइव हंड्रेड टाइम, पाँच सौ टाइम स्वीटर होता है सुक्रोज से। Answer is option C five hundred. Next, excess quantity of lubricants dash the angle of repose. देखिए जो एक्सेस लुब्रिकेंट्स की अगर एक्सेस क्वांटिटी होगी तो उससे एंगल ऑफ रिपोज पे क्या फ़र्क पड़ेगा, do not change, change नहीं होगा, इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा, या फिर इंक्रीज होगा फिर डिक्रीज होगा। देखिए तो आपका आंसर जो है हो जाएगा ऑप्शन बी, इंक्रीज होगा। ओके, देखिए क्या इसमें क्या लिखा है, कहते हैं लुब्रिकेंट्स जो है वो डिक्रीज करते हैं, एंगल ऑफ रिपोज को डिक्रीज करते हैं to a certain extent, but excess quantity जब होती है लुब्रिकेंट की तो उससे क्या होता है, एंगल ऑफ रिपोज इंक्रीज होता है। Okay, next, an equilibrium distillation is also known as. तो इक्विलिब्रियम डिस्टिलेशन को और क्या बोलते हैं, flash distillation, distillation under reduced pressure, destructive distillation, molecular distillation. तो equilibrium distillation is also known as flash distillation. Answer is option A. Okay, equilibrium distillation को क्या बोलते हैं, फ्लैश डिस्टिलेशन बोलते हैं।
देखिए flash distillation is also equilibrium distillation because separation of two liquid take place when liquid and vapour phase equilibrium होती है ना, तब इसमें सेपरेशन होता है, इसलिए इसको जो है इक्विलिब्रियम डिस्टिलेशन भी बोलते हैं फ्लैश डिस्टिलेशन को। Next preparation which is free from viable micro organisms is called. जो प्रेपरेशंस होती है वायबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म से फ्री होती है उन्हें क्या बोलते हैं? इम्प्योर प्रोडक्ट बोलेंगे, compressed product, contaminated product, sterile product. तो क्या बोलेंगे इसको? Sterile product. Answer is option D. Okay, next है in medical prescription T I D, T I D stands for. जो आपके लैटिन टर्म्स पे ही क्वेश्चन है। देखिए टी आई डी का मतलब है at noon time, at bed time, at morning है, थ्री टाइम्स अ डे। बिल्कुल सिंपल है, ऑप्शन डी आपका हो जाएगा three times a day. Okay, next during the preparation of parenteral products so all the container and closures are thoroughly cleaned with. ठीक है, जब आ, कह रहे हैं ड्यूरिंग the preparation, जो पेरेंटल प्रोडक्ट की प्रेपरेशंस के दौरान सारे के सारे जो कंटेनर और क्लोजर्स होते हैं उनको थोरोली अच्छे से क्लीन करते हैं, किसको यूज़ करके? ईथर, डिटर्जेंट, अल्कोहल, एसीटोन। तो किसको यूज़ करेंगे इनमें से? तो यूज़ करेंगे किसको? ऑप्शन बी डिटर्जेंट को। ओके, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। देखिए ऑल जो आपके कंटेनर्स और क्लोजर्स और इक्विपमेंट्स होते हैं जो रिक्वायर होते हैं जिनमें प्रेपरेशन और पेरेंटल प्रोडक्ट के लिए रिक्वायर होते हैं, इनको थोरोली क्लीन करेंगे डिटर्जेंट को यूज़ करके। And washing is done with tap water. Okay, followed by clean distil water, finally rinsed with water for injection. और जो रबर क्लोजर्स होते हैं उनको वॉश करते हैं किससे? Hot solution of point five percent sodium pyrophosphate in water. Okay, तो रबर क्लोजर्स के लिए क्या यूज़ करेंगे? Hot solution of point five percent sodium pyrophosphate in water. Okay, next आप लोगों को क्वेश्चन है, देखिए यही क्वेश्चन आ गया रबर क्लोजर वाला ही, तो ये केरला का है क्वेश्चन, देखिए 2021 में केरला में पूछा हुआ है। देखिए rubber closures are washed with hot solution of, तो अभी मैंने आपको क्या बताया, रबर क्लोजर्स को वॉश करेंगे हॉट सॉल्यूशन ऑफ, ऑप्शन देखिए point three percent sodium pyrophosphate in water, तो यूज़ तो सोडियम पायरोफॉस्फेट इन वाटर ही करेंगे, बट जो ये परसेंटेज है ये पॉइंट थ्री ना होके पॉइंट फाइव होगी। ओके, तो ऑप्शंस में आपको ये परसेंटेज ही वैरी करी हुई है, point three, point two, point one है, point five. Answer is of point five वाला हो जाएगा, answer is option D. Okay, next आप लोग क्वेश्चन देखिए, prescription is written order form of a pharmacist, registered medical practitioner, RMP, chief pharmacist या क्लिनिकल फार्मासिस्ट। बिल्कुल सिंपल है, ऑप्शन बी आरएमपी हो जाएगा, registered medical practitioner. Okay, next dash is use to determine granular density. Granules की डेंसिटी को डिटरमाइन करने के लिए यूज करेंगे, देखिए चिल्सोनेटर को, बैरोमीटर, डिस्नामिक्सर या आपका है पिक्नोमीटर। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी पिक्नोमीटर यूज करेंगे किसके लिए? ग्रैन्यूल्स की डेंसिटी को डिटरमाइन करने के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in moist heat sterilization method bacteria killed होते हैं due to the moist heat sterilization जिसमें ऑटोक्लेव यूज होता है। ओके, तो इसमें जो बैक्टीरिया किल होते हैं वो कैसे होते हैं? देखिए कोएगुलेशन होता है, रिडक्शन होता है, हैलोजिनेशन या ऑक्सीडेशन। देखिए ऑक्सीडेशन तो हमने ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में पढ़ा था ना, तो मॉइस्ट हीट में क्या होता है? कोएगुलेशन होता है। Answer is option A.
Faulty seal packaging in the ampoule, ampoules are completely immersed in. Okay, तो सिंपल आपसे जो लीक टेस्ट होता है ना एम्पाउल्स के लिए, उसके ऊपर क्वेश्चन है, तो उसमें क्या यूज़ करते हैं इसके लिए जो ये, अ, होता है, इसके लिए जो एम्पाउल्स को किसमें, अ, जो है इमर्स करते हैं। ओके, देखिए 2% amaranth solution, 3% gentian violet solution, 2% crystal violet solution है, 1% methylene blue solution. Okay, Tamil Nadu MRB pharmacist का 2023 का ये, अ, क्वेश्चन है। और देखिए इसके लिए जो डाई यूज़ करते हैं कौन सी, मिथाइलिन ब्लू, और कितनी, 1%। आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a semi solid dosage form. तो इनमें से कौन सा है जो सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म में नहीं आता? ओके, सेमी सॉलिड में नहीं आता है ना। अ, दिल्ली का डी ट्रिपल एस बी का जो है 2019 का ये क्वेश्चन है। देखिए ऑइंटमेंट, क्रीम्स, पेस्ट या इमल्शन। देखिए सेमी सॉलिड में ऑइंटमेंट आते हैं, क्रीम्स भी आता है, पेस्ट भी आता है। इमल्शन जो होता है, इमल्शन किस में आता है? इमल्शन आपके लिक्विड डोजेस फॉर्म में आता है। लिक्विड डोजेस फॉर्म में भी जो आपकी बाईफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म होती है ना, बाईफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म, उसमें हमारा इमल्शन और सस्पेंशन आता है। तो हमारा आंसर क्या हो गया? ऑप्शन 4 हो गया। ओके, तो ये चार्ट है आपकी बुक में होगा, तो ठीक है। तो इसमें जो है सेमी सॉलिड में देख लीजिए हमारे जो ये, अ, ointment, creams, paste, jellies, suppositories, pessaries, ये सब सेमी सॉलिड्स में है। और जो लिक्विड डोज फॉर्म में जो बाईफेजिक लिक्विड डोज फॉर्म होती है उसमें इमल्शन और सस्पेंशन आता है। ओके, क्वेश्चन देखिए हमारा नेक्स्ट है dash are tablets that are insoluble in acidic medium. ये टेबलेट्स जो होती है एसिडिक मीडियम में इनसॉल्युबल होती है बट सॉल्युबल होती है कहाँ पर? अल्कलाइन मीडियम, जैसे इंटेस्टाइन में जाके सोल्यूबल हो जाती है। ऐसी कौन सी टैबलेट्स होती हैं? देखिए enteric coated tablet, silver coating, gelatin coating या शुगर कोटिंग। तो ये आपकी एंटेरिक कोटिंग जो टैबलेट्स जो होती हैं तो ये, अ, स्टमक में जो अपना मेडिकामेंट रिलीज ना करके कहाँ करती है? इंटेस्टाइन में करती है, है ना। तो ये, अ, जो है एसिडिक मीडियम में इनसॉल्युबल होती है और जो अल्कलाइन मीडियम में ये सोल्यूबल होती है। आंस-, बात हो रही है किसकी? एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स की। Answer is option A. Next indicate the use of lanolin का यूज़ बताना है। आरआरबी 2019 का, रेलवे का 2019 का क्वेश्चन है। लैनोलिन का यूज़ बताना है। Emollient, viscosity controller, colouring agent, preservative. तो लैनोलिन क्या होता है? इमोलिएंट होता है, एज अ इमोलिएंट इसको यूज़ करते हैं। Next question, ointment and paste differ in which of the following characters. तो ऑइंटमेंट और पेस्ट जो है कैसे डिफर करते हैं ये बताना है। देखिए presence of hydrocarbon base, presence of water miscible base, presence of large amount of insoluble solid से creating emollient effect. Okay, UPRVUNL pharmacist exam 2022 का क्वेश्चन है। तो ऑइंटमेंट और पेस्ट जो डिफर करते हैं वो कहाँ पर करते हैं? Presence of large amount of insoluble solids. Answer is option C. Okay,
नहीं sir, which of the following is not a quality control test for sterile products के लिए क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट कौन सा नहीं है? UP N H M pharmacist exam 2022 का क्वेश्चन है। स्टीराइल प्रोडक्ट्स के लिए जो क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट है उसमें से कौन सा नहीं आता? देखिए लीक टेस्ट है, क्लैरिटी टेस्ट है, एंडोटॉक्सिन टेस्ट है या पायरोजन टेस्ट। देखिए लीक टेस्ट होता है, क्लैरिटी भी होता है, पायरोजन भी होता है, एंडोटॉक्सिन टेस्ट नहीं होता। Answer is option C. Okay, next question है bees wax is an example of which type of ointment base. Ointment base हम लोग पढ़ते हैं, है ना, तो उसमें पूछा हुआ है कि बीज वैक्स है ये कौन से टाइप का ऑइंटमेंट बेस है। हिमाचल में 2020 का फार्मासिस्ट एग्जाम का क्वेश्चन है। ओके, देखिए हाइड्रोकार्बन बेस, देखिए ये भी ऑइंटमेंट के बेस होते हैं, हाइड्रोकार्बन या ओलिजिनस बेस होते हैं, एब्जॉर्प्शन बेस होता है, water soluble, water miscible, water removable removable होता है। तो जो बीज वैक्स है ये कौन से टाइप में आएगा? तो बीज वैक्स जो है आपके एब्जॉर्प्शन बेस में आता है, ऑप्शन जो है बी राइट हो जाएगा। ओके, बीज वैक्स किसमें आएगा? एब्जॉर्प्शन बेस में। देखिए ऑइंटमेंट बेस जो होते हैं ना, इनको क्लासीफाई करते हैं, फोर ग्रुप्स हैं इसके जो हमने देख लिया, हाइड्रोकार्बन या बेस है या ओलिजिनस बेस आएगा यहाँ पर, ठीक है, एब्जॉर्प्शन बेस, इमल्शन बेस और वाटर सोल्यूबल बेस। ओके, तो जो आप, आपके एब्जॉर्प्शन बेस जो होते हैं ना उसमें आपका वूल फैट आता है, hydrous wool fat, wool alcohol और बीज वैक्स आता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्रांसपेरेंट और translucent semi solid preparations for external use, ठीक है, तो ये प्रेपरेशंस कैसी है? ट्रांसपेरेंट है या ट्रांसल्यूसेंट है, सेमी सॉलिड है और प्रेपरेशन है किसके लिए? एक्सटर्नल यूज के लिए। पेस्ट है, क्रीम्स है, लोशंस है, जेलीज, तो क्या होती है ये? जेलीज होती है, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। Okay, next question, in size reduction process thermolabile substance can be milled by using. तो साइज रिडक्शन जो प्रोसेस है उसमें जो थर्मोलेबाइल जो सब्सटेंस होते हैं उनको मिल करने के लिए क्या यूज़ करेंगे? डिसइंटीग्रेटर है, हैमर मिल है, बॉल मिल है, fluid energy mill. Thermolabile substances के लिए फ्लूइड एनर्जी मिल यूज होगी, जिसका प्रिंसिपल क्या होता है? Impact and attrition. Okay, जैसे meaning of the Latin abbreviation MIT, जो लैटिन एब्रीविएशन है मिट, मिट्टे, ये मिट्टे होता है, मिट्टे है ना, तो इसका जो ये लैटिन एब्रीविएशन मिट होता है तो उसका मतलब क्या होता है? सैंड, डिजोल्व, लेबर या डिनर। तो ये होता है मिट्टे मतलब होता है सैंड, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ओके, तो ये कुछ लैटिन टर्म्स लिखी हुई है। मिट्टे का मतलब सैंड होता है, मिट्टे टेल्स होगा तो सैंड, सच ओमनी का एवरी, प्रोडोजी एज अ डोज, सोल्वे मतलब डिजोल्व, फायट होता है मेक ए let it be made, साइबोज मतलब मील या फूड, एक्वा मतलब वाटर। ओके, नेक्स्ट देखिए वन आउंस अवोर्डोपोइस कंटेन, ठीक है, तो आपके अवोर्डोपोइस सिस्टम और एपोथिकरी सिस्टम आता है ना, तो इसमें पूछा one ounce, one fluid ounce मतलब कि जो अवोर्डोपोइस जो आउंस है उसमें कितने मतलब कि ग्रेन्स होते हैं, four thirty six point seven, four thirty five point seven, four eighty point two है, four thirty seven point five. तो जो अवोडोपोइस सिस्टम है उसमें वन आउंस में होते हैं option D four thirty seven point five grains होते हैं। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो जाएगा, four thirty seven point five grain. देखिए अवोडोपोइस सिस्टम होता है, इसमें जो स्टैंडर्ड यूनिट होती है वेइंग की वो पाउंड होती है और एक आउंस में four thirty seven point five grains होते हैं। और जो आपका एपोथिकैरी सिस्टम होता है उसको ट्रॉय सिस्टम भी कहते हैं, उसमें जो स्टैंडर्ड यूनिट होती है वेइंग के लिए वो ग्रेन होती है एपोथिकैरिस में, और इसमें एपोथिकैरिस में वन आउंस में फोर एट्टी ग्रेन्स होते हैं। ध्यान रखना है, एपोथिकैरिस में तो जो है वन आउंस में फोर एट्टी ग्रेन्स है और जो अवोडोपोइस है उसमें वो four thirty seven point five grains है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, isoelectric point of type B gelatin derived from alkali treated precursor is, UP NHM pharmacist exam 2022। देखिए टाइप बी जेलेटिन जो है उसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट देखिए ऑप्शन पी एस seven point two, six point five, nine या फोर पॉइंट सेवन। तो टाइप बी के लिए ये होता है ऑप्शन डी जो है पी एच फोर पॉइंट सेवन, और टाइप ए के लिए होता है पी एच जो है नाइन होता है। Okay, isoelectric point. Next, which of the following is water soluble lubricant कौन सा है? मैग्नीशियम स्टीयरेट है, पॉलीथिलीन ग्लाइकोल है, मिनरल एसिड है, स्टीयरिक एसिड। तो वाटर सोल्यूबल में हमें पता है हमारे पॉलीथिलीन ग्लाइकोल्स आते हैं, PEG polyethylene glycols, answer is option B. Next question देखिए, which is example of absorption base. तो मैंने अभी आपको ऑइंटमेंट के बेस में बताए थे ना, एब्जॉर्प्शन बेस में कौन कौन से आते हैं, तो बताइए। हिमाचल का ये है फार्मासिस्ट एग्जाम 2021, बताइए एब्जॉर्प्शन बेस में मैक्रोगोल्स दिया है आपको, coconut oil, PEG polyethylene glycol या आपको वूल फैट दिया है। तो bees wax, wool fat, hydrous wool fat, ये सब किसमें आए थे? एब्जॉर्प्शन बेस में आए थे। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो जाएगा, वूल फैट आ जाएगा आपका एब्जॉर्प्शन बेस में, है ना। Wool fat, hydrous wool fat, wood wool alcohol, bees wax, ये सब किसमें आते हैं? एब्जॉर्प्शन बेस में आते हैं। जैसे non ionic surfactant vesicles are termed है, so non ionic surfactant vesicles को क्या बोलेंगे? दिल्ली का D triple S B pharmacist exam 2019 का क्वेश्चन है। तो इनको क्या बोलते हैं? लाइपोसोम्स, ट्रांसफेरोसोम्स, इथोसोम्स, नियोसोम्स। तो इनको क्या बोलते हैं? ऑप्शन फोर आपका हो जाएगा, non ionic surfactant vesicles are termed as niosomes. Okay, next question देखिए, कोक्लियर मैग्नम मीन्स, ठीक है, फिर से लैटिन टर्म्स के ऊपर क्वेश्चन है, कोक्लियर मैग्नम का मतलब बताइए। One tumbler full, one dessert spoon full, one tea spoon full, one table spoon full. तो कोक्लियर मैग्नम हो, कोक्लियर मैक्सिमम हो, है ना, तो ये आपका option D one table spoon full हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। देखिए cochlear magnum, cochlear maximum, cochlear amplum, इन तीनों में से कुछ भी हो इसका मतलब वन टेबल स्पून फुल होता है। Cochlear medium one dessert spoon full और कोक्लियर मिनिमम में वन टी स्पून फुल हो जाएगा। Okay, next which of the which is the process use to kill pathogenic bacteria in milk. Milk में जो पैथोजेनिक बैक्टीरिया को किल करने के लिए जो प्रोसेस है वो कौन सी यूज होगी without affecting it nutritional value.
UPRVUNL pharmacist exam 2022। तो मिल्क के लिए तो हम क्या पढ़ते हैं, देखिए ऑप्शन में पाश्चराइजेशन, ऑटोक्लेविंग, रेडिएशन स्टरलाइजेशन या गैस स्टरलाइजेशन। तो मिल्क के लिए बिल्कुल सिंपल पाश्चराइजेशन हो जाएगा, बिल्कुल सिंपल ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is example of natural emulsifying agent obtained from animal source. ठीक है, जो इमल्सिफाइंग एजेंट्स होते हैं उसमें नेचुरल भी होते हैं, आपके नेचुरल में जो एनिमल सोर्स हैं, वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं, है ना, सेमी सिंथेटिक, सिंथेटिक ये सारे होते हैं। तो आपको जो नेचुरल जो इमल्सिफाइंग एजेंट है और जो एनिमल सोर्स से ऑब्टेन हो रहा है वो बताना है। तो ऑप्शन में आपको क्या दिया, जिलेटिन दिया है, पैक्टिन दिया, अकेशिया दिया, कॉन्ड्रस दिया है। तो जो एनिमल सोर्स से ऑब्टेन होता है वो आपका जिलेटिन होता है, बाकी पैक्टिन, अकेशिया, कॉन्ड्रस ये प्लांट जो वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होती है। देखिए नेचुरल इमल्सिफाइंग एजेंट्स जो होते हैं वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं, उसमें तो gum acacia, tragacanth, agar, pectin, starch, Irish moss, Chondrus आता है। और जो नेचुरल इमल्सिफाइंग एजेंट जो आपके हैं एनिमल सोर्स वाले, इसमें आपका वूल फैट, एग योक और जिलेटिन, जिलेटिन जो आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एच एल बी वैल्यू के ऊपर question, H L B value of surfactant in the range of 13 to 15 has application as, मतलब कि जो जिनके एच एल बी वैल्यू जो 13 टू 15 होती है, एच एल बी वैल्यू मतलब हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक बैलेंस जो है 13 टू 15 जिसका होता है, तो किसका होता है, डिटर्जेंट्स का होगा, इमल्सिफाइंग एजेंट्स का होगा, वेटिंग एजेंट्स का होगा या एंटी फॉर्मिंग एजेंट्स का होगा। 13 टू 15 होता है आपका किसका ऑप्शन है, डिटर्जेंट्स का होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा आप लोगों का। ओके, बाकी एच एल बी वैल्यू का एक बार आप ये देख लीजिए टेबल भी। देखिए एंटी फॉर्मिंग एजेंट्स की H L B value 1 to 3 होती है, फॉर्मिंग एजेंट्स के लिए 8 होती है, water in oil emulsifying agents की 3 टू 6 और ऑयल इन वाटर इमल्जेंट्स मतलब इमल्सिफाइंग एजेंट्स की 8 टू 16, वेटिंग एजेंट्स के लिए 7 टू 9 होती है। डिटर्जेंट्स जो आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ था 13 टू 15, सोल्यूबलाइजिंग एजेंट्स की 16 टू 18 एच एल बी वैल्यू होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए लैटिन टर्म्स के ऊपर फिर से question, Latin term used for at bed time जो है लैटिन टर्म, कौन सी लैटिन टर्म का मतलब है एट बेड टाइम, अल्टरनिस ऑरिस है, हैक नॉक्टे है, ओरा है या ओरा सोमनी। तो ये ओरा सोमनी होता है एट बेड टाइम, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लैटिन टर्म है ये ओरा सोमनी, तो बहुत बार एग्जाम में पूछी हुई है।
Medium used to retain the solid is described as dash and the accumulation of solid in the filter is referred to as the.
देखिए क्वेश्चन कहते हैं कि porous medium use to retain the solid, ठीक है, जो मीडियम है जिसके ऊपर सॉलिड रिटेन होगा उसे क्या कहेंगे। ओके, और जो सॉलिड जो एक्यूमुलेट होता है उसे क्या बोलेंगे। देखिए पोरस मीडियम जो है उसे फिल्टर केक नहीं बोलेंगे, है ना, फिल्टर मीडियम, हाँ फिल्टर मीडियम बोलेंगे, और जो सॉलिड रिटेन होगा उसको फिल्टर एड तो नहीं बोलेंगे, है ना, और ये फिल्टर एड तो आपका ये जो मीडियम को फिल्टर एड नहीं बोलते, तो आपका होता है ये ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। देखिए पोरस मीडियम जो है वो तो आपका फिल्टर मीडियम हो गया, है ना, और जो सॉलिड एक्यूमुलेट होता है उसको फिल्टर केक बोल देंगे, तो हमारा आंसर जो है ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो गया। ओके, आ, तो देखिए फिल्टर मीडियम जो होता है, देखिए फिल्टर मीडियम क्या होता है, surface upon which solids are retained in the process filtration. Filtration की प्रोसेस में जो सरफेस है जहाँ पर जो सॉलिड रिटेन होता है उसे फिल्टर मीडियम कहते हैं। और फिल्टर केक क्या होता है, सॉलिड जो कलेक्ट होता है उसे क्या बोलते हैं, फिल्टर केक बोलते हैं। जो क्लियर लिक्विड पास होता है फिल्टर से उसे फिल्टरेट बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following chemical is use in the gases method of sterilization. Sterilization का जो गैसेस मेथड ऑफ स्टरलाइजेशन है उसमें कौन सा केमिकल यूज करेंगे? देखिए इथाइलिन ऑक्साइड यूज करेंगे, फॉर्मल्डिहाइड, क्रीसोल या फिनोल। दिल्ली का डी ट्रिपल एस बी जो है 2019 का क्वेश्चन है। देखिए इसमें जो यूज़ करेंगे वो आपका इथाइलिन ऑक्साइड यूज़ करेंगे, ऑप्शन वन राइट हो जाएगा बिल्कुल। Question next, which of the following is an example of ampholytic synthetic surface active agent. जो सरफेस एक्टिव एजेंट्स हैं कौन से कटायनिक हैं, कौन से अनायनिक है, कौन से नॉन आयोनिक है, तो आपके और कौन से एम्फोलिटिक है, सारे पता होने चाहिए। इसमें एम्फोलिटिक पूछा है। ट्विन एटी, देखिए ट्विन्स और स्पैन्स तो आपके नॉन आयोनिक होते हैं ना। डोडिसाइल पिरिडियम, पिरिडीनियम क्लोराइड दिया है, सोडियम स्टेरेट दिया है एंड डोडिसाइल एलिनिन। तो आपका एम्फोलिटिक में देखिए एक तो आप लेसिथिन पढ़ते हैं, बहुत ही कॉमन है लेसिथिन जो होता है ना, लेसिथिन आता है आपका एम्फोलिटिक में, और एक आपका ये याद कर लेना ऑप्शन फोर एंड डोडिसाइल एलेनिन आ जाएगा। ओके नेक्स्ट, तो ये लिखा हुआ एम्फोलिटिक में आपके लेसिथिन एंड डोडिसाइल एलेनिन आते हैं। मतलब Dubois formula, Dubois formula is use to calculate, तो U P R V U N L pharmacist exam 2022 का क्वेश्चन है। डुबोइस फॉर्मूला किसके लिए, लोडिंग डोज के लिए, अडल्ट डोज के लिए, बी एस ए जो सरफेस एरिया होता है ना, बॉडी सरफेस एरिया उसके लिए है, या फिर चाइल्ड डोज के लिए। ऑप्शन थ्री हो जाएगा बी है, body surface area of individual dose. Next है fractional sterilization is also known as, तो फ्रैक्शनल स्टरलाइजेशन को और क्या बोलेंगे, ऑटोक्लेविंग बोलेंगे, टिंडलाइजेशन बोलेंगे, पाश्चराइजेशन, इंसिनरेशन। तो जो टिंडलाइजेशन बोलते हैं, ऑप्शन आपका टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है लिक्विड और semi liquid preparation usually apply to the skin with friction. Okay, तो ये जो प्रेपरेशन है इनको अप्लाई कर रहे हैं विद फ्रिक्शन एंड रबिंग, तो कौन सी है, ये है पंजाब मोहल्ला क्लिनिक फार्मासिस्ट एग्जाम 2022 का क्वेश्चन। क्या पूछा है, ये जो प्रेपरेशन लिक्विड और सेमी लिक्विड प्रेपरेशन जो अप्लाई करेंगे स्किन पे with friction and rubbing, lotions है, लिनिमेंट्स है, क्लोडियंस है, बोथ ए एंड बी। तो देखिए ये लिनिमेंट्स होते हैं जिनको फ्रिक्शन और रबिंग से जो अप्लाई करते हैं, उनको ब्रोकन स्किन पे अप्लाई नहीं करते। ओके, लोशन और लिनिमेंट का ये डिफरेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन बनते हैं। तो लिनिमेंट्स जो है इनको with friction and rubbing apply करेंगे और ध्यान रखें इनको ब्रोकन स्किन पे अप्लाई नहीं करते। देखिए इसमें लिखी हुई कुछ बात है, देखिए लिनिमेंट्स जो होते हैं ये लिक्विड और सेमी लिक्विड प्रेपरेशन होती है, meant for application to the skin, और ये जो होती है ना लिनिमेंट्स को अप्लाई करते हैं with friction and rubbing. Okay, तो इसलिए liniment should not be apply to broken skin पे इनको अप्लाई नहीं करते, ये क्या कोज करा देंगे, इरिटेशन कोज करा देंगे, इसलिए इनको ब्रोकन स्किन पे अप्लाई नहीं करते, याद रखना है। और जो लोशंस होते हैं ना, लोशंस क्या होते हैं, liquid preparation means for external application without friction, इनको विदाउट फ्रिक्शन अप्लाई करते हैं, अप्लाई करते हैं direct to the skin with the help of some absorbent material, जैसे कॉटन वूल गोज से इन, इनको अप्लाई करते हैं। ओके, तो ये हो गया अपना लोशंस और लिनिमेंट्स के बारे में। नेक्स्ट टर्म लिब्रा, लिब्रा का मतलब बताना है, तमिलनाडु में एमआरबी फार्मासिस्ट का एग्जाम है 2023 का उसका क्वेश्चन है। देखिए लिब्रा का मतलब गैलन है, ग्रेन है, पाउंड है या स्क्रपल है। लिब्रा हो जाएगा ऑप्शन सी, पाउंड के लिए लिब्रा वर्ड यूज होगा। ओके, आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। और गैलन के लिए कॉन्जियस, गैलन के लिए याद रखना कॉन्जियस वर्ड यूज होता है। Next what is the meaning of medical abbreviation U N G? U N G होता है अनग्वेंटम। अनग्वेंटम का मतलब बताना है। यूपी एनएचएम फार्मासिस्ट 2022 का क्वेश्चन है। इनहेलेशन है, ऑइंटमेंट टू बी रबडिन या फिर टू बी यूज्ड। तो अनग्वेंटम मतलब होता है ointment and ointment, option B आपका राइट हो जाएगा। ओके, ये कुछ लैटिन टर्म्स लिखी हुई है। देखिए infricandus to be rubbed, utandus to be used, sumandus to be taken, dandus to be given, addendus to be added, applicandus to be applied. Okay, next frictional force of loose powder are measured by UPNHM pharmacist exam 2022। तो ये देखिए dissolution, disintegration, angle of repose या यूनिफॉर्मिटी ऑफ वेट। तो frictional force of loose powder इसको मेजर करने के लिए हमारा एंगल ऑफ रिपोज होता है, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा हमारा। जैसे लिक्विड पैराफिन is of, तो लिक्विड पैराफिन क्या है, मिनरल ओरिजिन है या फिर एनिमल ओरिजिन है, सिंथेटिक ओरिजिन है या सेमी सिंथेटिक है, तो ये मिनरल ओरिजिन आएगा। ओके, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है 20 ग्रेन्स is equal to, तो हिमाचल के 2022 में आए हुए फार्मासिस्ट एग्जाम में 20 ग्रेन्स किसके इक्वल है, 1 स्क्रपल, 1 ड्रैकम, 1 आउंस या 1 पाउंड। तो 20 जो ग्रेन्स होता है वो आपका 1 स्क्रपल में 20 ग्रेन्स होता है, ऑप्शन जो है ए राइट हो जाएगा। देखिए हम जो ये है एपोथिकरी सिस्टम जो हम पढ़ते हैं ना, ट्रॉय सिस्टम होता है, उसमें हमारी ग्रेन स्टैंडर्ड यूनिट होती है और इसमें 1 स्क्रपल में 20 ग्रेन्स पड़ते हैं, 1 ड्रैकम में 60 ग्रेन्स, 1 आउंस में 480 ग्रेन्स, 1 पाउंड में 5760 ग्रेन्स पड़ते हैं। नेक्स्ट है thick viscous formulation consisting of aqueous suspension of insoluble inorganic drug. तो क्या कहेंगे इसको, हिमाचल 2022, हिमाचल फार्मासिस्ट एग्जाम 2022 का क्वेश्चन है। इनको लोशंस बोलेंगे, पेस्ट, एलिक्सर्स है, मैग्मा, तो इनको क्या बोलेंगे, मैग्मास बोलेंगे। देखिए आपके जो ये जो डोएस फॉर्म है इनकी डेफिनेशन तो आपको पता होनी चाहिए, सिंपल डायरेक्ट डेफिनेशन से क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट है IPS specification for nominal mesh aperture size 180 micrometre corresponds to DSSSB, जो दिल्ली का 2021 का जो है ये फार्मासिस्ट एग्जाम का क्वेश्चन है। ओके, देखिए नॉमिनल मैश अपर्चर साइज दिया हुआ आपको 180 माइक्रोमीटर, तो इसके लिए आपको सीव नंबर बताना है, सीव नंबर 44, 85, 100 या 60। ओके, तो इसका देखिए 180 माइक्रोमीटर के लिए आपका सीव नंबर 85 हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ओके, यहाँ पर मैंने लिखे हुए सीव नंबर, उनका nominal mesh aperture size 10 number के सीव के लिए 1.7 एम एम होता है, ट्वेंटी नंबर, 22 के लिए 710 ये माइक्रोमीटर है, ठीक है, ये वाला एम एम में होता है, बाकी के माइक्रोमीटर में दिए हुए हैं। 44 के लिए 355 माइक्रोमीटर है, 85 जो आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ था इसके लिए 180 माइक्रोमीटर है, 120 के लिए 125 micrometre nominal mesh aperture size होता है। ओके, नेक्स्ट है डेपिलेटरीज क्या होती है, हेयर टॉनिक्स होते हैं, हेयर रिमूवर्स, हेयर कंडीशनर, ब्रिलियंट्स, तो ये डेपिलेटरीज हेयर रिमूवर्स होते हैं, ऑप्शन 2 राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the dose for a six month old infant. Infant की डोज कैलकुलेट करनी है, ध्यान से पढ़िए। इन्फेंट के लिए कौन सा फॉर्मूला याद आ रहा है सोचिए। Of a drug having adult dose तीन सौ M G, three hundred M G दी हुई है, तो इन्फेंट्स की अगर डोज आपने कैलकुलेट करनी है तो उसके लिए कौन सा फॉर्मूला पढ़ते हैं हम, फ्राइड्स फॉर्मूला आप लोग पढ़ते हैं ना। तो ड-, जो है डोज दी हुई है इन्फेंट की है ना, सिक्स मंथ डिवाइड बाई इसको वन फिफ्टी से डिवाइड करके अडल्ट डोज को कर देते हैं, तो हमारा ये ट्वेल्व एम जी आंसर निकल के आ जाएगा जो ऑप्शन डी में दिया हुआ है ना। तो इसके लिए फ्राइड्स फॉर्मूला आपने अप्लाई करना है, आंसर देख लेना, ये ट्वेल्व एम जी आ जाएगा। ओके, तो देख लेना ये जो ये लिखा हुआ है इन्फेंट के सिक्स मंथ की कैलकुलेट करेंगे फ्राइड्स फॉर्मूला से, तो इसमें होता है जो डोज दी हुई है डिवाइड बाय जो one fifty into adult dose. Okay, next है powder of which all particle pass through sieve number one twenty is said to be. ठीक है, ऐसा पाउडर जिसमें सारे के सारे जो पार्टिकल्स होते हैं वन ट्वेंटी की सीव नंबर से पास हो रहे हैं वो कौन सा है, तो ये देखिए moderately coarse powder, moderately fine powder, fine powder, very fine. ठीक है, तो पाउडर के डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड पढ़ते हैं हमने, है ना, coarse, moderately coarse, moderately fine होता है, फिर फाइन होता है, फिर वेरी फाइन होता है ना। तो इसमें आपको वन ट्वेंटी नंबर की सीव से कंप्लीटली सारे के सारे पार्टिकल्स पास हो रहे हैं, तो आपको वेरी फाइन की बात हो रही है, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। Okay, very fine powder. Next है three rollers in triple roller mill में जो तीन रोलर्स होते हैं ना are arrange in which of the following manner. ठीक है, जो ट्रिपल रोलर मिल है उसमें तीन रोलर्स अरेंज होते हैं, वो कैसे अरेंज होते हैं, हॉरिजॉन्टली होते हैं, वर्टिकली पिरामिड की शेप में या फिर ट्रायंगुलर। तो ये जो तीन रोलर होते हैं ना ये ट्रिपल रोलर मिल में, तो ये जो होते हैं आपके हॉरिजॉन्टली अरेंज्ड होते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा हॉरिजॉन्टली। नेक्स्ट है commonly use integrity test for high efficiency particulate air, HEPA H, high efficiency particulate HEPA filter की बात हो रही है ना, हेपा फिल्टर के लिए जो आपका इंटीग्रिटी टेस्ट कौन सा होता है बताना है। दिल्ली का 2019 का फार्मासिस्ट एग्जाम का क्वेश्चन है। Bubble point test, bacterial challenge test, dioctyl phthalate test, diffusion test. तो डाई ऑक्टाइल थैलेट डोप टेस्ट आप लोग पढ़ते हैं ना, डोप टेस्ट होता है। हमारा आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा, डाई ऑक्टाइल थैलेट टेस्ट। नहीं स्नफ्स क्या होते हैं, देखिए नेजल स्प्रे है, एरोसोल्स, पाउडर्स या ये सिरप्स होते हैं। ओके, तो आपका वही डोज फॉर्म से ये भी क्वेश्चंस है। तो हमारे जो, अ, पाउडर्स होते हैं ना, सॉलिड डोज फॉर्म्स होती हैं, उनमें हमारे जो बल्क पाउडर्स होते हैं, तो बल्क पाउडर्स फॉर जो इंटरनल यूज़ में डस्टिंग पाउडर्स होते हैं, इंसफ्लेशंस होते हैं उसमें, ओके, तो उसी में हमारे डेंट्रीफाइस और स्नफ्स भी आते हैं। तो ये क्या हो गए, एक टाइप के क्या है, पाउडर्स है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, common use Latin abbreviation for shake. Shake के लिए बताना कौन सा, P O A D ad, F T fiat जो होता है या फिर ए एजिट, तो इसके लिए एजिट होता है, ऑप्शन डी एजिट मतलब शेक हो जाएगा। ओके, बाकी के लैटिन टर्म्स देखिए मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, जो इसमें एफ टी फाइट का मतलब मेक या लेट it be made है, एड दिया हुआ है, टू अप टू होता है, पी ओ दिया हुआ पर ओस मतलब ओरली बाय माउथ होता है इसका मतलब। ओके,
प्रिंसिपल ऑफ तो हैमर मिल वाला क्वेश्चन बहुत से एग्जाम में रिपीट हुआ है। एक तो ये आरआरबी में रेलवे का जो 2019
का हमारा पेपर हुआ था उसमें पूछा हुआ था फार्मासिस्ट के एग्जाम में। ओके, तो हैमर मिल का प्रिंसिपल सिंपली आपने बताना है, कटिंग है, इम्पैक्ट है, कंप्रेशन या एट्रिशन है। ओके, तो हैमर मिल में क्या होता है, इम्पैक्ट होता है, और डिसइंटीग्रेटर में भी इम्पैक्ट होता है। तो अभी मैंने टेबल देखिए इसमें इंक्लूड करी हुई है, हमारा आंसर तो ऑप्शन बी हो गया। बाकी देखिए इसमें आपको जो मिल्स के नेम लिखे हुए हैं और कौन सा प्रिंसिपल है और साइज़, प्रोडक्ट साइज़ लिखा हुआ है। ओके, तो टेबल वैसे मैंने चैनल पे आपको प्रोवाइड कराई भी हुई है, है ना। तो इसमें देखिए जो है मिल का नाम लिखा हुआ है, कटर मिल जो है इसमें कटिंग होगा और ये प्रोडक्ट साइज़ है। कई बार प्रोडक्ट का साइज़ भी पूछ लेते हैं, है ना, जैसे फ्लूइड एनर्जी मिल का पूछा हुआ एक बार। और रोलर, रोलर मिल में क्या कंप्रेशन होता है, twenty two two hundred mesh size के प्रोडक्ट ऑब्टेन होते हैं। हैमर मिल में इम्पैक्ट जो हमारे क्वेश्चन में पूछा हुआ था, और इसमें जो प्रोडक्ट साइज़ है four to three twenty five mesh होता है। ओके, डिसइंटीग्रेटर में भी इम्पैक्ट होता है, दोनों का सेम सेम याद रखना है। बॉल मिल का प्रिंसिपल होता है impact and attrition, fluid, fluid energy mill में भी इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है, ध्यान रखना। ओके, और जो एज रनर मिल है इसका भी एक एग्जाम में पूछा हुआ है, तो इसमें होता है क्रशिंग एंड शेयरिंग, ध्यान रखना है। ओके, आ, तो एज रनर मिल में क्या होता है, क्रशिंग एंड शेयरिंग, और ये प्रोडक्ट साइज है ये भी आप लोग देख लेना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, imperial system for one tablespoonful. Okay, देखिए हम पढ़ते हैं वन टेबल स्पून फुल है, इसमें हमारे फिफ्टीन एम एल होते हैं ना, लेकिन अभी इसमें देखिए आपको इंपीरियल सिस्टम में पूछा, मतलब कि आपको बताना है वन टेबल स्पून फुल में मतलब कि कितने, मतलब कि फ्लूइड आउंस है, फ्लूइड ड्रैकम है, इस टाइप से आपने आंसर देना। आपके ऑप्शंस में देखिए टू फ्लूइड ड्रैकम है, वन फ्लूइड आउंस है, फोर फ्लूइड ड्रैकम है, वन फ्लूइड ड्रैकम, इस टाइप से आपने आंसर देना। Okay, UP N H M pharmacist exam दो हज़ार बाईस का आपका क्वेश्चन है। ओके, तो एक बार तो आंसर देखिए आप लोग इसका, फोर फ्लूइड ड्रैकम होते हैं आपके वन टेबल स्पून फुल में। ओके, अभी आंसर तो हमारा ऑप्शन सी हो गया। अभी देखिए एक बार हम देख लेते हैं ये कि देखिए जो हमारे ये डोमेस्टिक मेजर हैं, एक तरफ तो एक तरफ मीट्रिक सिस्टम दिया, एक तरफ इंपीरियल सिस्टम। तो आपसे इंपीरियल सिस्टम में पूछा हुआ था, क्या पूछा हुआ था, वन टेबल स्पून फुल में जो आपके फोर फ्लूइड ड्रैकम ये पूछा हुआ था ना। तो देखिए ये तो है जो हम बताते हैं फिफ्टीन एम एल है, तो ये हमारा मैट्रिक सिस्टम में होता है। ओके, तो देखिए वन ड्रॉप में point zero six M L होते हैं और जो इंपीरियल सिस्टम में वन मिनिमम हो जाएगा। वन टी स्पून फुल में फोर एम एल होता है और अगर इंपीरियल सिस्टम में पूछेंगे तो वन फ्लूइड ड्रैकम होगा। वन डेजर्ट स्पून फुल में आपका होता है एट एम एल होता है मैट्रिक सिस्टम में और इंपीरियल सिस्टम में टू फ्लूइड ड्रैकम होता है। वन टेबल स्पून फुल में फिफ्टीन एम एल और वो फोर फ्लूइड ड्रैकम हो जाएगा। अगर टू टेबल स्पून फुल की बात करेंगे थर्टी एम एल हो गया, थर्टी एम एल मतलब कि वन फ्लूइड आउंस होता है। वन वाइन ग्लास फुल की बात होगी तो सिक्सटी एम एल मतलब कि two fluid ounce. One tea cup full की बात होगी तो वन ट्वेंटी एम एल मतलब कि फोर फ्लूइड आउंस। ओके, तो ये ध्यान रखेंगे आप लोग। अभी देखते हैं, और ये इसमें वन टम्बलर फुल और लिखा हुआ four two forty M L और eight fluid ounce. Okay, next question देखते हैं। क्वेश्चन है हमारा, in a medicine prescription what is the meaning of the word collyrium. तो ये लैटिन वर्ड दिया आपको, कोलीरियम का मीनिंग आप लोगों ने बताना है। U P R V U N L pharmacist exam 2022 का क्वेश्चन है। तो कोलीरियम होता है mouth wash, eye wash, injection या पाउडर। पाउडर के लिए तो कौन स्पर्श से, एक तो होता है एक पल्विस मतलब पाउडर होता है ना, तो आपका जो कोलीरियम जो है ये हो जाएगा आपका आई वॉश है। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा आई वॉश। और नेक्स्ट है one drop is equal to, one drop में जो है कितना एम एल है। तमिलनाडु के एम आर बी फार्मासिस्ट एग्जाम का क्वेश्चन जो है तेईस में एग्जाम कंडक्ट हुआ था। वन ड्रॉप में zero point zero six M L, eight M L, four या fifteen M L. Answer is option A, one drop में मैंने अभी आपको टेबल में दिखाया था, वन ड्रॉप में zero point zero six M L होता है। और अगर इंपीरियल सिस्टम में देखेंगे तो हमारा वन मिनिमम दिया हुआ था ना। नेक्स्ट है powder passing through sieve number 44 completely. Sieve number 44 से सारा का सारा पाउडर पास हो रहा है and not more than 40% of particle pass through sieve number 85। Okay, sieve number 85 से not more than 40% particle pass हो रहे हैं। तो ये कौन सा है, मॉडरेटली कोर्स है, मॉडरेटली फाइन, कोर्स या फाइन। तो पाउडर के डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड पड़ते हैं, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine और वेरी फाइन। इसको इसी, इसी मतलब कि सीरीज ऐसे याद, कोर्स फिर मॉडरेटली कोर्स, मॉडरेटली फाइन, उसके बाद फाइन होता है, फिर वेरी फाइन होता है। ओके, तो इसमें जो है 44% जो पास हो रहा है आपका सी नंबर जो, अ, 44 से तो सारा का सारा पास हो रहा है और जो है 40% है वो 85 से पास हो रहा है। तो ये आपका होता है कौन सा, मॉडरेटली फाइन की बात हो रही है। आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, मॉडरेटली फाइन पाउडर। ओके, तो एक बार देख लेते हैं सारे सारे पाउडर्स के बारे में। देखिए एक तरफ ग्रेड ऑफ पाउडर लिखी है, एक तरफ सीव थ्रो भी सारे के सारे पार्टिकल पास होंगे और एक तरफ है सी sieve through with not more than 40% of particle pass. Okay, तो आपका कोर्स के लिए हो जाएगा सारे सारे पा-, पार्टिकल पास होंगे सीव नंबर 10 से। ठीक है, तो आपको ये ऐसे 10, 22, 44, 85 और लास्ट में 120 होता है। तो ऐसे ही लाइन वाइज हम याद रखेंगे ना, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine, very fine और इधर का 10, 22, 44, 85, 120 ऐसे याद रखना है। तो बस इतना याद रखेंगे तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। ओके, तो कोर्स के लिए 10 और 44 हो गया। मॉडरेटली कोर्स के लिए सारे सारे पार्टिकल्स पास होंगे 22 नंबर सीव से और, अ, 60 नंबर सीव से क्या होगा, not more than 40% particle pass होंगे। ओके, मॉडरेटली फाइन के लिए 44 और 85 याद रखना है, फाइन के लिए 85, 120, वेरी फाइन के लिए 120 से सारे के सारे पार्टिकल पास हो जाएंगे। और जो है not more than 40% of particle pass through 350। Okay, तो ये हमारा हो गया। थोड़ा सा इस टेबल पे क्वेश्चन बन जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ड्यूरिंग फ्रीज ड्राइंग, तो फ्रीज ड्राइंग होता है जिसे लायोफिलाइजेशन बोलते हैं ना फ्रीज ड्राइंग को, तो इसमें कह रहे हैं temperature should be kept below the dash temperature. तो इसमें टेम्परेचर कितना रखते हैं, मेल्टिंग पॉइंट मतलब किसके बिलो रखते हैं, मेल्टिंग पॉइंट के below, triple point, boiling point है फ्रीजिंग पॉइंट। तो इसमें जो ट्रिपल पॉइंट होता है ना उसके बिलो टेम्परेचर रखते हैं। आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन आपके U P R V U L pharmacist exam 2022 में पूछा हुआ है। जैसे filter sheet made made of cellulose are, H P S S C 2018 का क्वेश्चन है। फिल्टर शीट्स जो सेलुलोज की बनी होती है वो कौन से होते हैं, सीट्स फिल्टर होते हैं, मेम्ब्रेन फिल्टर, ग्लास फिल्टर या, या फिर सिंटर्ड ग्लास फिल्टर। तो ये मेम्ब्रेन फिल्टर होते हैं जो सेलुलोज के बने, सेलुलोज एसीटेट और सेलुलोज सेलुलोज नाइट्रेट हम लोग पढ़ते हैं ना, तो मेम्ब्रेन फिल्टर किसके बने होते हैं, ये सेलुलोज के। ओके, तो filter sheet made of cellulose are membrane filter. Answer is option B. Next dash are use for pyrogen testing के लिए कितना सिंपल क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में आता है। तमिलनाडु के फार्मासिस्ट एग्जाम जो दो, 2023 में रिसेंटली हुआ था उसमें पूछा हुआ है। तो पायरोजन टेस्टिंग के लिए बिल्कुल सिंपल है, माइस, गिनी पिग, रैट या रैबिट। आंसर क्या करेंगे आप लोग इसका, ऑप्शन डी रैबिट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है first edition of British pharmacopoeia was published in which year. तो आई पर बीपी के जो फर्स्ट एडिशन है वो तो बहुत बार रिपीट होता है। आईपी का फर्स्ट एडिशन तो बहुत से एग्जाम में पूछा गया है और बीपी का फर्स्ट एडिशन भी बहुत बार पूछते हैं। ओके, तो देखिए हिमाचल में पूछा हुआ 2022 में और एमपीएससी का जो 23 का पेपर हो उसमें भी आया है। तो देखिए बीपी का फर्स्ट एडिशन कब, अ, पब्लिश हुआ, देखिए 1854 है या 57 है, 1864, 1867। तो ये 18 जो है 18 हो जाएगा 64 में, 1864 में, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है particle size is chiefly reduced in fluid energy mill. तो फ्लूइड एनर्जी मिल का मैंने अभी आपको बताया मैकेनिज्म है ना, सारी सारी मिल का बता दिया। क्वेश्चन कहाँ पे है, हरियाणा का फार्मासिस्ट एग्जाम हुआ 2017 का, उसमें पूछा हुआ है। तो, अ, कटिंग तो कटर मिल का था, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन दो मिल का था, बताइए कौन कौन सी, इम्पैक्ट भी दो में था, डिसइंटीग्रेटर में, और एक किसमें था, अ, हैमर मिल में प्रेशर दिया हुआ है। तो आपका, अ, आंसर क्या हो जाएगा, ब-, अ, फ्लूइड एनर्जी मिल है जो आपकी, एक तो फ्लूइड एनर्जी मिल है और एक बॉल मिल है, दोनों में ही, अ, बॉल मिल दोनों में ही हमारा क्या होता है, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है। तो आपको फ्लूइड एनर्जी मिल का पूछा हुआ है, answer is option B, impact and attrition. जैसे colloidal mill work on the principle, तो कोलोइडल मिल्क का प्रिंसिपल बताना है, इम्पैक्ट है, होमोजेनाइजेशन है, कंप्रेशन है, कटिंग। तो कोलोइडल मिल जो है इसमें क्या होता है, होमोजेनाइजेशन होता है, ऑप्शन बी, ऑप्शन टू। जैसे how much dextrose is required to prepare 1 fluid ounce of a 10% solution. 1 fluid ounce of 10% solution को बनाने के लिए कितना डेक्सट्रोज रिक्वायर्ड है, UP N H M pharmacist exam 2022। As it, as it is ये क्वेश्चन जो है ना आपकी जो आर एम मेहता की बुक है ना सूटिक्स की, उसमें एज it is question दिया हुआ है ये। ओके, 4.4 ग्रेन, 440 ग्रेन, 0.44 ग्रेन है, 44 ग्रेन। तो इसका आंसर पता है क्या आएगा, ऑप्शन डी 44 ग्रेन आएगा। ओके, तो देखिए थोड़ा सा क्या देख लेते हैं क्वेश्चन को। देखिए देखिए four point three seven five grain जब होते हैं वन फ्लूइड आउंस में तो उससे क्या बनता है, one percent weight per volume solution बनता है। ओके, अब हमें टेन परसेंट का पूछे तो हम सिंपल इसको टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा forty three point seven five grain आएगा, मतलब कि अप्रोक्स आपका फोर्टी फोर ग्रेन होगा जो आपको आंसर में दिया हुआ था। Okay, next enteric coated tablets are design to release medicament in. तो ये एंटेरिक कोटेड वाला क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट होता है कि मेडिकामेंट कहाँ पे रिलीज होते हैं, एंटेरिक कोटिंग क्यों करते हैं, कौन से पॉलीमर यूज होते हैं, सारी की सारी बातें एंटेरिक कोटिंग की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो एच पी एस एस सी जो है हिमाचल का दो हज़ार अठारह फार्मासिस्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। एंटेरिक कोटेड टेबलेट्स क्या कहते हैं, design to release medicament in stomach में, माउथ में, स्मॉल इंटेस्टाइन या ईसोफेगस। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में जो मेडिकामेंट रिलीज करती है ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। जैसे Latin term pulvis conspersus refers to, देखिए पाउडर है, ऑइंटमेंट है, डस्टिंग पाउडर है, पोल्टाइस है ना। तो पल्विस का मतलब पाउडर होता है और पल्विस कॉन्स्पर्सस है ये आपका डस्टिंग पाउडर हो जाएगा। Okay, answer is option C. Poultice होता है कैटाप्लाज्मा, कैटाप्लाज्मा जो वर्ड है कैटाप्लाज्मा पोल्टाइस के लिए, ऑइंटमेंट के लिए अनगुएंटम है ना, यू एन जी लिखते हैं ना, अनगुएंटम होता है, और पाउडर आपका पल्विस हो गया। ओके, आ, ये लैटिन टर्म लिखी हुई है ऑरेस्टिली, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑरेस्टिली बहुत बार एग्जाम में पूछते हैं। ईयर ड्रॉप, पल्विस कॉन्स्पर्सस जो आपसे पूछा हुआ, dusting powder, capsula capsule, cataplasma, poultice चरटा होता है, powder, collutorium mouth wash, collutorium है माउथ वॉश ध्यान रखना है, और कोलीरियम भी आपका है आई वॉश, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रीमा, क्रीमोर क्रीम, इमल्शन, इमल्शन, होस्टस भी इंपॉर्टेंट है, ड्रोट होता है, इंजेक्ट मतलब इंजेक्शन, इंसफ्लेशन, इंसफ्लेशन, लिंक्टस, लिनिमेंटम, लिनिमेंट, लिकर मतलब सोल्यूशन, लोशियो लोशन, मिक्सचुरा मिक्सचर, नारिस्टिली nasal drop, nebula spray solution, pasta paste, pilula pill, solution solution, suppositorium suppository, tablet tablet, unguentum जो है ऑइंटमेंट। देखिए तो सिंपल सिंपल से नहीं पूछते ये, है ना, अभी थोड़ा डिफरेंट है ना अनगुएंटम, तो ये अनगुएंटम पूछा हुआ ऑइंटमेंट है ना। नेक्स्ट है factor affecting size reduction include all of the following except. Okay, size reduction को जो फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं उसमें सारे के सारे एक को छोड़ के वो बता दीजिए आप। इसमें आपका क्वेश्चन कहाँ पर है, हिमाचल का फार्मासिस्ट एग्जाम दो हज़ार बीस का, वो उसमें पूछा हुआ है। तो देखिए स्टिकीनेस अफेक्ट करेगा, सॉफ्टनिंग टेम्परेचर दिया, हार्डनेस और सब्लिमेशन। देखिए स्टिकीनेस सब अफेक्ट करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the
आंसर is option following law is not related to size reduction. Okay, तो इनमें से कौन सा लॉ है जो साइज रिडक्शन से रिलेटेड नहीं है? देखिए फिक्स लॉ है आपका, इसमें किक्स लॉ है, बॉन्ड्स लॉ, रिटिंगर लॉ। तो आपके ड्रिप दिल्ली के जो है डी एस प्लस बी के जो फार्मासिस्ट एग्जाम दो हज़ार उन्नीस का उसका क्वेश्चन है। तो देखिए जो साइज रिडक्शन से रिलेटेड नहीं है वो आपका किक्स, इसमें जो है फिक्स लो नहीं होता। ओके, बाकी किक्स लो होता है, बॉन्ड्स लो, रिटिंगर लो होता है। तो ये के बी आर से भी हम इसको जो है याद कर सकते हैं। किक्स लो बॉन्ड्स लॉ और Rittinger law. Okay, next question है dash is Latin term use for mouth wash. Mouth wash Latin term बताइए, यूपीएनएचएम फार्मासिस्ट एग्जाम 2022 में पूछा हुआ है माउथ वॉश के लिए। कोल्यूनेरियम, कोलिरियम, कोलिटोरियम या सिरुमेन। तो आपका जो है कोलिटोरियम हो जाएगा माउथ वॉश। ओके, नेक्स्ट है Hardinge mill is a variant for. यह पंजाब मोहल्ला क्लिनिक फार्मासिस्ट एग्जाम 2022 का क्वेश्चन है। Rotary cutter mill, ball mill या फिर hammer, hammer mill, fluid energy mill. तो ये जो हार्डिंज मिल है ये वेरिएंट है ऑप्शन बी बॉल मिल का। नेक्स्ट है test measuring the rate and extent of solution formation from a given dose form is. Himachal के 2022 में पूछा हुआ है फार्मासिस्ट एग्जाम में। तो कौन सा टेस्ट है? देखिए rate and extent of solution formation है ना, तो ड्रग जो होती है वो डिजोल्व होती है, सोल्यूशन फॉर्मेशन जो होता है ना, तो उसके लिए आपसे पूछा है कौन सा टेस्ट है इसको मेजर करता है। डिसइंटीग्रेशन है, डिसोल्यूशन है, बायोअवेलेबिलिटी, कंटेंट यूनिफॉर्मिटी, तो ये डिसोल्यूशन टेस्ट होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसी टाइप का क्वेश्चन देखिए, for the evaluation of tablet a test use to measure the amount of time required for the drug substance in tablet to go into solution form under specified condition. तो कौन सा टेस्ट है, वही क्वेश्चन है। देखिए बस सिंपल थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज कर, बाकी पूछा वही है। Dissolution test, friability, disintegration, weight variation. तो कौन सा है हमारा, ये डिसोल्यूशन टेस्ट है। ओके, तो सेम क्वेश्चन आपका देखिए केरला में रिपीट हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देने वाले हैं। आप लोग क्वेश्चन क्या है, filter candles are made up of. देखिए thin flat cellulose acetate, metal rings, borosilicate glass, kieselguhr. इसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पे नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.